नमस्कार, Lakshya GS Cracker चैनल में आप सारे मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि आज लोक सेवा उत्तर प्रदेश ने एक अच्छी खबर दी है और वो है, आपको बहुत दिन से इंतज़ार था aps की वैकेंसी का, और aps की वैकेंसी का ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो चुका है, मतलब कि नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। और इस नोटिफिकेशन के आधार पर जो वैकेंसी 300 पहले बताई गई थी उसमें इस बार 328 वैकेंसी कर दी गई है। तो अभी ये 328 कर दी गई है। भविष्य में हो सकता है कि थोड़ी बहुत वैकेंसी और बढ़ जाए, प्री के रिजल्ट के पहले तक इसमें संभावना होती है। तो 328 भी अच्छी पोस्ट होती है। और इसके लिए कौन-कौन सी क्राइटेरिया है, और इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें बहुत बड़ा बदलाव किया गया है, ठीक है ना। और बदलाव क्या है इसको जानना बहुत ज़रूरी है। जितने भी aps के मित्र हैं, जो भी aps के एग्ज़ाम देने के इच्छुक हैं, भर सकते हैं, तैयारी कर रहे हैं, बहुत सावधानी से फॉर्म भरेंगे और बहुत सावधानी से ही अपने सिलेबस का मूल्यांकन करेंगे। और अभी हम इस नोटिफिकेशन में सारी चर्चा करेंगे कि कौन सा सिलेबस बदलाव किया गया है, कौन सा चैप्टर कौन सा शामिल किया गया है, कौन सा कितने नंबर का कौन सा जो है सेगमेंट किया गया है, वो भी हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहली प्राथमिकता ये है कि आपको फॉर्म भरने के पहले देखिए, पहले ही लाइन में दिया हुआ है कि ऑनलाइन आवेदन करने के पूर्ण ओटीआर पंजीकरण कर ओटीआर नंबर प्राप्त करना अनिवार्य है। बिना ओटीआर नंबर के आप फॉर्म नहीं भर सकते, इसलिए लापरवाही मत करिएगा। अभी भी आपके पास में टाइम जितना भी है उसमें सबसे पहली प्राथमिकता है कि आप ओटीआर सबमिट करिए। ओटीआर नंबर के अभाव में ऑनलाइन आवेदन सबमिट नहीं किया जा सकता है, ठीक है ना। और ओटीआर, ओटीआर नंबर प्राप्त नहीं किया है वो ऑनलाइन आवेदन करने के बहत्तर घंटे पूर्व आयोग की वेबसाइट से ओटीआर नंबर प्राप्त कर लें। तो सबसे पहली प्राथमिकता यह है कि आप फॉर्म भरने के पहले ओटीआर पहले फॉर्म भरें, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करें, उसके बाद आप फॉर्म भर सकते हैं। तो ये गलती मत करिएगा, अभी इसको तुरंत करवा लीजिएगा, जैसे ही टाइम मिलेगा। दिन में सर्वर नहीं रहता तो रात में करवा लीजिएगा, ठीक है ना। और फीस वगैरह तो आपको पता ही है, आवेदन शुल्क कितना होता है, है ना, बहुत नॉर्मल होता है, इसको आप कर ही लेंगे। साथ में वैकेंसी यहाँ पर रिक्तियों की संख्या दी गई है, देखिए 328 दी हुई है, ठीक है ना। और यहाँ पर पेमेंट जो अड़तालीस सौ ग्रेड पे होता था उसको इन्होंने अपग्रेड कर दिया है। अपग्रेड मतलब कि जो मैट्रिक लेवल है, जो ये नया वेतन आयोग है उसके तहत आठवें उसमें शामिल करके सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ ये आपका जो है वेतन मान है। इसके अकॉर्डिंग ये जो भी वेतन बनती है वही आपको जो है यहाँ पर लागू कर दिया गया। मतलब अड़तालीस सौ ग्रेड पे मिला करके मूल वेतन में ये मैट्रिक लेवल एट में आएगा, तो ठीक ठाक सैलरी बनेगी इसकी, तो ये आपकी सैलरी रहेगी। शैक्षिक योग्यता में देख लीजिए, शैक्षिक अर्हता क्या रहेगी। शैक्षिक अर्हता में वही नॉर्मल आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और ग्रेजुएट ग्रेजुएट हैं तो आप इसको फॉर्म को भर सकते हैं। अब देखिए इसमें अलग अलग है, अपर निजी सचिव उत्तर प्रदेश सचिवालय से है, अपर निजी सचिव लोक सेवा आयोग से है, <clears throat> अपर निजी सचिव राजस्व परिषद से है।
तो इन तीन जगहों पर आपका अगर चयन होता है तो इन तीन जो है कार्यालयों में आपको आपकी सेवा करनी पड़ सकती है, ठीक है ना। तो सबसे पहले इसमें जो प्राथमिकता है वो देखिए कि इसमें दिया हुआ है कि स्नातक उपाधि सरकार द्वारा समक्ष समकक्ष मान्यता प्राप्त किसी भी संस्था से आपको होना चाहिए। आशुलिपिक में न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट आपकी गति होनी चाहिए। टंकण में न्यूनतम पचास पच्चीस शब्द प्रति मिनट होना चाहिए, ठीक है ना। तो 25 आपको टाइपिंग चाहिए, ठीक है ना, 80 शब्द शॉर्ट हैंड चाहिए, ठीक है ना। अब ये शॉर्ट हैंड और टाइप होगा कब, ठीक है ना, पहली प्राथमिकता। अब इसमें अगर अधिमानी है आपका, बी सर्टिफिकेट आपका एनसीसी का है तो आप कर सकते हैं। न्यूनतम दो वर्ष आपने प्रदेश की सेना में कार्य किया है तो आपको अधिमानी दिया जाएगा। इसमें पहले क्या होता था कि पहले इंग्लिश और हिंदी दोनों टाइपिंग थी और इंग्लिश वाले को अधिमानी दिया जाता था, लेकिन अब की बार के नोटिफिकेशन में ये उल्लेख नहीं किया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर नहीं उल्लेख किया गया है, मतलब कि जो सचिवालय वाला है इसमें कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए और सर्टिफिकेट कोर्स ये होना चाहिए, निम्न बातों का ध्यान, अधिमानी न्यूनतम, तो यहाँ पर नहीं दिया हुआ देखिए सचिवालय वाले में, लेकिन अधिमानी जो है लोक सेवा में दिया, लेकिन यहाँ राजस्व परिषद में देखिए स्पष्ट दिया हुआ है ये टिप्पणी, हिंदी आशुलेख आशुलेखन अंग्रेजी टंकण का ज्ञान रखने वाले अभ्यर्थी को अधिमान दिया जाएगा, ठीक है। मतलब कि ये यहाँ पर दिया गया है राजस्व परिषद वाले कॉलम में, ठीक है, तो इसका बेनिफिट भी आपको मिल जाएगा। साथ में जो आयु सीमा होती है वो आपको पता है कि एक जुलाई 2023 से गणना मांगी गई है। सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन, सबसे ज़्यादा वह पोह की स्थिति यही होती है। देखिए लास्ट जुलाई में, मतलब सितंबर ये चल रहा है, सितंबर में आए, लेकिन ये बैकडेट से गणना मांगी गई है। 21 से 40 साल होनी चाहिए, ठीक है ना, 21 से 40 वर्ष होना चाहिए। पाँच वर्ष का आपको छूट मिलेगा, आयु सीमा में पाँच वर्ष का छूट मिलेगा। किसको मिलेगा? अगर वो उत्तर प्रदेश अनुसूचित जाति का, अनुसूचित जनजाति का अभ्यर्थी है, पिछड़े वर्ग अभ्यर्थियों को, वर्गीकृत खेलों में कुशल खिलाड़ियों को मिलेगा, उत्तर प्रदेश राज्य के राजकीय कर्मचारियों को मिलेगा, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के शिक्षण या शिक्षणेतर कर्मचारियों को मिलेगा, उत्तर प्रदेश के अनुदानित माध्यमिक विद्यालय में कार्यरत शिक्षकों और कर्मचारियों को मिलेगा, ठीक है ना। पाँच वर्ष का जो छूट है, अर्थात वो चालीस पैंतालीस वर्ष तक की एज है और वो सरकारी नौकरी में है या स्कूल में टीचर है तो वो फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है ना। विकलांगों के लिए यही स्थिति पचपन साल तक टोटल कर दी जाती है, ठीक है ना, मतलब कि पंद्रह साल की छूट मिलती है। तो जो भी विकलांग है वो पंद्रह साल, जो भी जो है किसी भी कर्मचारी उसी किसी भी परिषदीय शिक्षक हैं या परिषदीय शिक्षणेतर कर्मचारियों के उसमें है तो उनको पाँच साल का छूट मिलेगा, ठीक है ना। अनुसूचित जाति के हैं, अनुसूचित जनजाति और ओबीसी के हैं तो भी पाँच साल का मिलेगा, ठीक है ना। सबसे बड़ी बात यह है जो देखने योग्य है और जिसे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है वो है परीक्षा योजना, परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है, ठीक है ना, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अभी तक ये जीएस होता था, हिंदी होती थी, ठीक है ना। पहले इसको पास करिए, उसके बाद में आपको शॉर्ट हैंड होता था और शॉर्ट हैंड के बाद में फिर टाइप होता था, ठीक है ना, और टाइपिंग के बाद आपको कंप्यूटर टेस्ट होता था, ठीक है ना। लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले प्रथम चरण जो होगा, प्री परीक्षा होगी, ऑब्जेक्टिव होगी, सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान की होगी, सामान्य हिंदी की होगी, कंप्यूटर ज्ञान की होगी। मतलब कि ये डेढ़ सौ अंक का पूरा का पूरा सेगमेंट आएगा, तीन घंटे पेपर होगा, एक साथ ही परीक्षा सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी और कंप्यूटर की, कंप्यूटर ज्ञान की होगी। इसके पहले पचास नंबर का कंप्यूटर जो इस बार शामिल किया गया नहीं था। मतलब सामान्य ज्ञान कितने नंबर का आएगा, वस्तुनिष्ठ विकल्पीय होंगे और पचास अंक के आएंगे, ठीक है ना। अब ध्यान रखिएगा, पचास नंबर का जीएस आएगा और पचास नंबर की ही सामान्य हिंदी आएगी और कंप्यूटर ज्ञान भी पचास नंबर का आएगा, अर्थात डेढ़ सौ अंक का ये पेपर होगा पहला। उपर्युक्त चरण की परीक्षा परिणाम के अनुसार पंद्रह गुना अभ्यर्थी सफल घोषित किए जाएंगे और सफल अभ्यर्थी द्वितीय चरण की परीक्षा में शामिल हो जाएंगे। आप समझिए, मैंने एक वीडियो बनाया था और बहुत अच्छे से बताया था कि भाई देखिए, पहला पहला चरण का जो परीक्षा होगी, ठीक ना, जो प्रथम परीक्षा होगी, ठीक ना, प्रथम परीक्षा जिसे आप कहते हैं प्रारंभिक परीक्षा, ठीक ना, प्रारंभिक परीक्षा। अब परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा का जो शेड्यूल है, जो जिसे मैं आपको हकीकत में मैंने आ, मेरा अपना अपना अनुभव था, मैंने उनको बताया था, लेकिन आप लोगों ने उसमें बहुत कमेंट किए थे कि सर ये तो ऐसे नहीं होता है जैसा आप बता रहे हैं इतनी जल्दी। अगर आपके पास आठ से नौ महीने, दस महीने का टाइम है तो ऐसा नहीं, शॉर्ट हैंड सीख सकते हैं। शॉर्ट हैंड हम हमने भी सीखी है और कोई नई बात नहीं है। प्रारंभिक परीक्षा आपकी लगभग जनवरी में प्रस्तावित होगी, ठीक ना, ये जनवरी या फरवरी में होगी, मैंने वही बताया था ना। अब जब आपका प्रथम चरण का परीक्षा का परिणाम आ जाएगा तब आपका जो द्वितीय चरण है वो लागू होगा। जनवरी फरवरी में परीक्षा होगी, मार्च अप्रैल मई में चुनाव होंगे। तो अगर मान लीजिए परिणाम पहली बार तो आता नहीं, अगर आ भी जाता है तो इसकी परीक्षा जो होगी ना वो लगभग जुलाई अगस्त में होगी, अगस्त में जाएगी ही जाएगी, ठीक है ना। अब अगस्त में जाएगी तो अगस्त में क्या होगा, आपका आशुलिपिक टेस्ट होगा, मतलब कि जो शॉर्ट हैंड है वो टेस्ट होगा और कंप्यूटर टाइपिंग होगी। तो आशुलिपिक का जो हिंदी आशुलेखन है या शॉर्ट हैंड है वो पचहत्तर नंबर का आपका टेस्ट होगा और फिर कंप्यूटर टाइपिंग जो है वो पच्चीस नंबर की, मतलब सौ नंबर का पेपर ये फिर सेकेंड राउंड में हो जाएगा, जुलाई अगस्त में हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपको यही टेस्ट आपको पास करना है कि शॉर्ट हैंड आपकी तैयार हो जाए। अभी क्या चल रहा है, अभी चल रहा है सितंबर, ठीक है ना। सितंबर के बाद अब ये पेपर अभी डिसाइड ही नहीं है कि प्रारंभिक परीक्षा होगी कब, ठीक है ना। भविष्य के गर्त में है, अभी आएगा तब पता चलेगा, अभी एक दो महीने और ऐसे ही बीत जाएंगे, ठीक है ना। आशा उम्मीद करते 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 कितना, और ये टाइम आपका बहुत वेस्ट होता है, आप लोग इंतज़ार करते रहते हैं, इंतज़ार नहीं करना है आपको। और सितंबर से लेकर के अगस्त मान लीजिए अगर जाता है तो सितंबर से अगस्त आपसे अगस्त के बाद फिर सितंबर आ जाएगा, तो मतलब कम से कम आपको 10 से 11 महीने मिल जाएंगे। मैं वही आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। उसके बाद तृतीय चरण आएगा। और एक चीज़ ध्यान रखना, बहुत से मित्रों ने कहा था कि आप कोर्स बेचने के लिए ऐसा बोल रहे हैं, हमें कोर्स ये चलाना ही नहीं है। <laughs> आप देख लीजिएगा हमारे किसी भी चैनल पे, किसी भी यूट्यूब चैनल या ऑफलाइन में हमको aps का बैच ही नहीं चलाना है, तो ये निश्चिंत रहिए। लेकिन जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो कर सकते हैं, उनके लिए चांस है। फिर इसके बाद में जो तीसरा राउंड है उसमें कंप्यूटर प्रैक्टिकल होगा, ठीक है ना। मान लीजिए कि आपने कंप्यूटर में जो जो ज्ञान रखा है उसके लिए सारा का सारा आपको कंप्यूटर में बैठ करके प्रैक्टिकल देना है कि आपको आता है कि नहीं, ईमेल करना आता है कि नहीं, पीपीटी बनाना आता है कि नहीं, कन्वर्ट करना पीडीएफ में आता है कि नहीं, कंप्यूटर में लेटर निकालना आता है कि नहीं, वो सारी चीज़ें आपको इस प्रैक्टिकल में आपको बताना पड़ेगा। और ये होगा इस रिजल्ट के बाद, ठीक है ना। दो, दोनों चरणों की परीक्षा में न्यूनतम मानकों पर जो अभ्यर्थी सफल होंगे वह अभ्यर्थी तृतीय चरण में शामिल होंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि 100 नंबर का ये पेपर और 150 नंबर का इधर वाला पेपर, ये दोनों उपयुक्त दोनों चरणों की परीक्षा में न्यूनतम मानकों पर जो अभ्यर्थी सफल होंगे, आप समझ रहे हैं ना कि इनमें जो भी अंक मिलेंगे, मतलब 250 नंबर का पेपर टोटल आपका प्रथम और द्वितीय हो जाएगा। अब 250 नंबर में 250 नंबर में जो अंक मिलेंगे उसमें मेरिट बनेगी और मेरिट के अकॉर्डिंग आपका जो है ये कंप्यूटर का प्रैक्टिकल होगा। तीसरा चरण होगा, अंकों को जोड़कर श्रेष्ठता के आधार पर चयन हो जाएगा आपका। तो आपने समझ लिया कि इधर आप प्री दे रहे हैं और मेंस दे रहे हैं। प्री के और मेंस के ये ये जो है ना आपको जो है ये नंबर इसमें जोड़े जाएंगे। और जोड़ने के बाद वैसे अमूमन क्या होता है कि प्रारंभिक परीक्षा के नंबर जुड़ते नहीं हैं मेंस में, लेकिन यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ स्पष्ट आपने देख लिया, यहाँ पर दिया हुआ है उपर्युक्त दोनों चरणों की परीक्षा में न्यूनतम मानकों पर दोनों चरण, मतलब प्रथम चरण ये द्वितीय चरण है और पहला चरण सफल घोषित किया जाएगा, समझ रहे हैं। फिर 50 नंबर का कंप्यूटर टेस्ट होगा, तो आपने 250 पहले था, 50 नंबर और हो गया तो कितना हो गया 300 पर आपकी मेरिट बनेगी, मतलब जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो कंप्यूटर टेस्ट के बाद आएगा। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, 2013 में एक aps की भर्ती हुई थी, ठीक ना। अभी तक कोर्ट से हो या सरकार से हो, जैसे भी डिले हुआ हो, अभी तक इसका कंप्यूटर का टेस्ट नहीं हुआ है, कंप्यूटर का प्रैक्टिकल अभी तक नहीं करा पाया गया। आप समझ सकते हैं इतना डिले हो सकता है। अगर इतना डिले कहीं हो गया तो क्या पता आपको भी फ़ायदा मिल जाए इसका, है ना। तो आप चीज़ ध्यान रखिएगा। और जो जीएस सामान्य अध्ययन का जो 50 क्वेश्चन होगा उसमें संक्षेपण आएगा, प्रथित पुस्तकें आएंगी, इतिहास मध्य आधुनिक और प्राचीन से पूछा जाएगा, विज्ञान पूछा जाएगा, भूगोल आएगा, भारत का संविधान, खेल जगत, नगर स्मारक इमारतें, अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय घटनाएं और अंकगणित के 8 क्वेश्चन आएंगे। हिंदी में अपठित गद्यांश आपको जैसा कि लगातार हमारे चैनल पर मिल रहा है, पत्र और कार्यालयी पत्रों का लेखन आएगा, मुहावरे, लोकोक्तियाँ आएंगी, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वाक्यों का शुद्धिकरण, पर्यायवाची विलोम और ये आएगा, ठीक है ना। और इसको आपने देख ही लिया कि यहाँ पर पचहत्तर, पाँच मिनट का मात्र डिक्टेशन होगा और 5 मिनट में आपकी स्पीड देखी जाएगी कि 80 की है कि नहीं, ठीक है ना। और 60 मिनट में कंप्लीट इसको जो है लिप्यंतरण हेतु, ये क्या है लिप्यंतरण, मतलब 5 मिनट का टेस्ट होगा और बाद में आपको 40 जो है 55 मिनट मिलेगा कि इसको हिंदी में आपको कन्वर्ट करके देना है कि आपने ये बोला था, हमने ये लिखा, हमें समझ में आ गया, हमने उसको कन्वर्ट कर दिया। और 5 मिनट का आपका हिंदी का कंप्यूटर टेस्ट होगा जिसमें आपको चलाना है, ठीक है ना। और ये प्रैक्टिकल है जो कि आपको पता है वर्किंग, नॉर्मल वर्किंग है कि आप वर्ड में कैसे काम करेंगे, एक्सेल में, पावर पॉइंट में, ठीक है ना, डॉक्यूमेंटेशन राइटिंग कैसे होगी, मेलिंग कैसे होगी, पंचिंग कैसे होगी ना, मेकिंग पावर पावर पॉइंट में कैसे आप बनाएंगे, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आपको रेल रेलवे टिकट कैसे बुक करेंगे, एयर टिकट कैसे बुक करेंगे, ये नॉर्मल प्रिंटिंग कैसे करेंगे, सेविंग कैसे करते हैं ना, सेव कैसे करके, एड्रेस बुक ऐड कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें आपकी प्रैक्टिकल में पूछी जाएंगी। तो मित्रों मुझे लगता है कि ये जानकारी अच्छे से आपको समझ में आई होगी। और ये मेरे जो है Lakshya IAS के टेलीग्राम चैनल पर ये पूरा का पूरा पीडीएफ उपलब्ध रहेगा। आप चाहें तो वहाँ से इसको अपने भविष्य के लिए रख सकते हैं, नहीं तो आप जो है लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर अभी ये उपलब्ध है। ठीक है मित्रों, तो जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।